अलो बच्चों कैसे आपनों आज हम पड़ेंगे कक्षा 6 से जो पहले वाले वीडियो में मैंने आपको कक्षा 6 के 6 का पार्ट 2 जो की था बच्पन उससे लिया था और आधा चैप्टर हमारा बचा था और आधा हमने पढ़ लिया था अब आज हम उसको उरा करेंगे सामने आकास पर सूर्यास्त हो रहा है गुलाबी, सुनहरी, धारिया नीले आसमान पर फैल रही है दूर दूर फैले पहाडों के मुकडे गहराने लगे और देखते देखते बत्यां टिम्टिमाने लगी रिस्पर की रोनक और माल की दुकानों की चमक के भी क्या कहने स्कैंडल पॉइंट की भीर से उभरता कुला है सरवर स्कैंडल पॉइंट की ठीक सामने उन दिनों एक दुकान हुआ करती थी जिसके सोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल बना हुआ था इसकी पट्रियां उस पर खड़ी छोटे छोटे दिब्बेवादी ट्रेन एक और लाल तीन की छत वाला स्टेशन और सामने सिगनल देता खंबा थोड़ी थोड़ी दूर पर बने सुरंगे पिछले सदी में तेज रफतार वाली गाड़ी वही थी मतलब पहले की जो मैंने हम आप पहले पढ़ चुके हैं वो अपने पहले की समय के बता रही थी कि आपकी समय और हमारे समय में कितनी दूरियां आ गई है और क्या-क्या चीजे बदल चुकी है तो कभी-कभी हवाई जहाज भी देखने को मिलते हैं मतलब पहले अभी आजकल तो आप रोजाना देखते हैं हवाई जहाज दिल्ले में जब भी उनकी आवाज आती बच्चे उन्हें देखने बाहर दोरते देखते हैं एक भारी भर कब पक्षी उड़ा जा रहा है और यह कहते हैं पंक फैला कर कभी-कभी जब छोटे बच्चे होते हैं तो क्या सुसते हैं हवाई जहाज को समझते हैं कि कोई पक्षी है जो पंक फैला कर उड़ता हुआ जा रहा है यह देखो और वह गायब उसकी स्पीड ही तनी तेज लगती हाँ गाड़ी के मॉडल वाली दुकान के साथ एक और ऐस उन्हें पनी जच्चश्मे के बारे में बता रही कि छच्मे की दुकान मैं आज तक नहीं भूली हूं जहांपर मेरा चश्मा बना था और वहां के वहां जो दॉक्टर थे वह क्या कौन थे एक अंग्रेज थे सुरू सुरू में चस्मा लगाना बड़ा अटपटा लगा छोटे बड़े मेरे चहरे की और देखते और कहते आखों में कुछ तक्लीफ है मतलब चस्मा लगाने पर लोग जैसे चलाते तो हमें लगता है कि हमारे जो फ्रेंड्स से क्या करेंगे हमें चिड़ाएंगे तो उस समय अटपटा भी लगता है कि हमें क्या कहेंगे कैसे कहेंगे मैं कैसे जाओंगा सामने तो उससे उसको तक्लीफ भी हो रही थी लेकिन आखों में क्या थी तक्लीफ थी इस उम्र में आनक दूद पिया करो मैं डॉक्टर साहिब का कहां दोहरा दे थी कुछ देर पहनोगी तो आनक उतर जाएगी और फिर उसे पूछते थे उसके फ्रेंड चिड़ाते थे तो वो कहती थी कि डॉक्टर ने कह रखा है कि कुछ देर या कुछ दिनों तक चश्मा पहनोगी आनक पहनोगी तो चश्मा तुम्हारी क्या हो जाएगी उतर जाएगी वैसे डॉक्टर साहिब ने पुरा आसवासन दिया था लेकिन चश्मा तो अब तक नहीं उतरा केवल डॉक्टर क्या उसको आसवशन दिया था और चश्मा अभी तक नहीं उतरा उन्होंने अभी तक लगाया हुआ है मैं अपने आप इसके जिम्मिदार हूँ जब आप दिन की रोशनी को छोड़ कर रात में टेबल लैंप के सामने काम करेंगी तो इसके अलावा और क्या होगा हाँ जब पहली बार मैंने चश्मा लगाया तो मेरे एक चचेरे भाई ने मुझे छेड़ा देखो देखो कैसी लग रही है मतलब मेरे कारण ही मुझे चश्मा लगा है क्योंकि मैं दिन के उजाले को छोड़ कर रात में टेबल एंप जलाकर अपने काम करती थी और मेरा जो चचेरा भाई था चचेरा मीस चाचा का लड़का मुझे चिड़ाता था और कहता था कि कैसी लग रही है आँख पर चश्मा लगाया ताकि सूझे दूर की यह नहीं लड़की को मालुम सूर्च बनी लंगूर की मतलब Չसे चिड़ाता था इस तरीके से क्या आक पर चश्मा लगाया थाकि सूझे चश्मा लगा कर मुझे बहुत दूर तक सूझे गा या दिखेगा लड़की को मालूम नहीं कि वह क्या लग रही है एक बंदर की तरह है लंगूर की तरह है लग रही है मैं खीजी की मुझे पर यह क्यों दोराया जा रहा है मतलब खीजी में स्क्रोड होना चिड़ चिड़ाना मुझे बुरा लग रहा था और सेर्फ मुझे बुरा लग रहा था कि वो इस तरीकी के बाते क्यों कर रहा है जब ये चाय पीकर चले गए तो मैं अपने कमरे में जाकर आइने के सामने खड़ी हो गई कई बार अपने को देखा एनक उतारी फिर पहनी मतलब कई बार में क्या कर रही थी वो चश्मे गोतार रही थी और पहन रही थी सूरत बनी लंगूर की नहीं नहीं हाँ हाँ तो कभी सोच रही थी हाँ हाँ और कभी सोच रही थी नहीं नहीं मैंने अपने चोटे भाई का तोपा उतार कर सिर्पर रखा कुछ अजीब लगा, अच्छा भी और मजाक्या भी मतलब कभी अच्छा भी लगा और कभी मजाक की तौर पर लिया उसने तब की बाती अब तो चहरे के साथ घुल मिल गया है चश्मा जब कभी उत्रा हुआ होता है तो चहरा खाली-खाली लगने लगता है याद आ गया वह टोपा काली फ्रेम का चस्मा और लंगूर की सूरत तबकि बाती और चहरे के साथ गुल मतलब चश्मा उसे फिट होने लग गया फिर उसे अच्छा भी लगने लग गया चश्मे की बिना अगर हमें आदेत हो जाती तो हम चश्मा लगाते हैं और फिर उसने कभी उसे उतारा नहीं अगर वो उतारती थी तो उसे क्या लगता था चहरा खाली-खाली लगने लग जाता था तकि उसने क्या नहीं पहना, क्या नहीं लगाया है और फ्रेम का चश्मा और लंगूर की सूरत हाँ इन दिनों सिम्बला में मैं सिर पर टोपी लगाना पसंद करती हूँ मैंने कई रंगों की जमा कर लिया कहा दुपटो का ओना और सहज सरल सुभीते वाली हिमा चली टोपी मतलब मैंने मुझे टोपी लगाना भी अच्छा लगने लग गया क्योंकि मैं शिम्ला में थी और अलग-अलग तरह की उसने टोपियां क्या करी थी रंगों की जमा कर रखी थी दुपटा ओना और सहज बतलब दुपटा ओना उससे सहज और सरल लगता था अब किस नहीं लिखी है ये क्रिश्ना सोबती जी ने लिखी है इसे तो बटा इसके ये चैप्टर आपका पूरा हुआ तो आप इससे दुबारा पढ़ेंगे अच्छे से समझेंगे और नेक्स टाइम मैं आपको इसके वर्ड मिनिंग या प्रिश्न अभ्यास कराऊंगे ओकि बटा टेक किया थेंक यू